नमबर वन, कुका कोला की खोच करने वाले जाने स्टित पेम बर्टन अमेरिकां के विद्रोही थे वो अमेरिकी गृयुद में बुरी तरह घ्यल हो गए थे, उनका खैल होना ही कुका कोला की खोच का कारन बना इसलिए इसे ब्रेंट टॉनिक तक कहकर बेचा गया नमबर 5 यह बिल्कुल सच है कि सन 1903 तक कोका कोला में कोकेन मिलाई जाती थी नमबर 6 कोका कोला बहुत सस्ती बनती है इसकी कीमत है सिर्फ 5 सेंट परती गलाथ पर लोगों के हाथों में आते आते इसका दाम कई गुना बढ़ जाता है कोका कोला को बेचने के लिए सेंटा क्लोस के लिया गया था सहारा जो सेंटा क्लोस की ड्रेस में से पैकिंग का रंग चुराया इसे 1930 में कोका कोला ने अपना परचार किया था 88899 कोककोला को बोटल में बेचा जाने लगा इससे बेले कोका कोला बोटल बंद नहीं थी इसी लिए यह सिमित मात्रा में ही स्टोर करके रखा जाता था नमबर 9 कोका कोला ताकत बढ़ाने वाला ड्रिंग के लिए फेमस था इसलिए 1923 में कोक ने लोगों तक ये बात पहुचाया कि कोका कोला पी कर लोग पसीना बहा सकते हैं और 6 एप्स बना सकते हैं